Hello everyone, welcome to botany student. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे mushroom स्पॉन production के बारे में। Mushroom स्पॉन होता है हमारे पास mushroom के बीज। Mushroom के बीज को हम किस तरह से बनाते हैं, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे infrastructure के बारे में, mushroom farm के बारे में और फार्म layout के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं infrastructure के बारे में। तो जो mushroom है हमारी वो एक इंडोर क्रॉप है। इसके लिए हमें ज़्यादा फर्टाइल लैंड की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए हम नॉन एग्रीकल्चर या फिर फार्म का यूज़ करते हैं। सो जो नॉन एग्रीकल्चर लैंड है उसको हम यूज़ करते हैं सबस्ट्रेट बनाने के लिए, अपनी क्रॉप के लिए, स्पॉन production के लिए। और इंडिया में अगर बात करें तो हमारे पास इस तरह का इन्वायरमेंट है कि हम जो है mushroom को ईजिली जो है लो कॉस्ट के ऊपर ग्रो कर सकते हैं। तो इसलिए mushroom को जो है लो कॉस्ट क्रॉप भी कहा जाता है। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो mushroom cultivation है वो स्टार्ट हुआ था स्मॉल स्केल पे 1961 सोलन में, और बाद में उसको जो है हिली रीजन में सेपरेट किया गया था ने-, neighbouring state Jammu and Kashmir, Uttar Pradesh, Haryana as cottage industry. हमारे पास अलग-अलग डिपार्टमेंट है हमारे पास इंडिया में जो कि कंटिन्यूसली जो है काम कर रहे हैं mushroom की इम्प्रूवमेंट के ऊपर, उसकी मॉडिफिकेशन के ऊपर, किस तरह से जो है हम इन्वायरमेंटल कंडीशन में जो है उसको ग्रो कर सकते हैं। तो ये थी हमारी infrastructure की बात। अब हम बात करते हैं mushroom farm के बारे में। Mushroom farm को बनाने से पहले या किसी पॉइंट को चूज़ करने से पहले हमें कुछ बातों का जो है अपने दिमाग में ध्यान रखना होगा। सबसे पहले डिस्टेंस टू मार्केट, जहाँ पे भी आप mushroom farm बना रहे हो उसका जो है डिस्टेंस कम होना चाहिए मार्केट से। Availability of good substrate material, जो हम सबस्ट्रेट को यूज़ कर रहे हैं उसको जो है वो ईजिली गुड क्वालिटी का वो प्रोवाइड हो जाना चाहिए। Transportation of both product and substrate material, come transportation होनी चाहिए, चाहे वो प्रोडक्ट की बात हो या सबस्ट्रेट की। अवेलेबिलिटी ऑफ क्लीन वाटर, वहाँ पे क्लीन वाटर होना चाहिए फार्म के पास में। ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए हमारे फार्म में। ये थे कुछ स्टेप जिनको हमें पहले ध्यान में रखना है mushroom farm बनाने से पहले। अब हम बात करते हैं फार्म layout के बारे में। सो फार्म बनाने से पहले हमें सबसे पहले कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले ये कि हम जो फार्म बना रहे हैं हम उसमें जो रूम्स बनाएँगे वो इस बात पे डिपेंड करते हैं कि हम जो सबस्ट्रेट है वो खुद बना रहे हैं या फिर हम उसको ब्यू करके ला रहे हैं कहीं से। तो सबसे पहले जो हमारे पास फार्म layout है उसमें आता है an efficient flow of substrate material, उसमें हमारे पास एफिशिएंट जो है फ्लो होना चाहिए। Measure to prevent contamination on the farm, measure करना चाहिए। Efficient use of space, space का जो है ध्यान रखना होगा, बहुत ज़रूरी है।
Mushroom farm को जो है हमें सूटेबल इन्वायरमेंटल कंडीशन देनी होगी, सूटेबल क्लाइमेट में ही हमें जो है mushroom को ग्रो करना है। हम mushroom farm के लिए जो है पुरानी बिल्डिंग्स जैसे कि कोई डिफेंस टनल होगी, बंकर्स होंगे, केव्स हो गया, chicken house, old milk factory, ऐसी चीज़ों को जो पहले से बनाई हुई बिल्डिंग है उनको भी जो है mushroom farm के रूप में यूज़ कर सकते हैं। अब देखते हैं mushroom का जो हमारा फार्म है उसका फ्लोर कैसा होना चाहिए। जब हम लो इन्वेस्टमेंट लेवल की बात करें तो जो mushroom हाउस होगा are build just build on arable land. Low investment की में जो हम जब कच्चा टाइप का घर बनाएँगे उसमें एरेबल लैंड होगी फ्लोर पे, और जब हम हाई इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमारे पास सीमेंटेड फ्लोर को हम यूज़ करेंगे। Slightly inclined cemented floor provide a smooth surface that can be easily by clean and allow access to drain. हमारे पास अगर स्लोपिंग टाइप का जो फ्लोर होगा उससे क्या होगा, जो भी वाटर है वो इजीली जो है वो बाहर चला जाएगा और हमारा उसको क्लीन करना भी जो है हमारे जो हमारा फ्लोर है वो इजी हो जाएगा। अब हमारे पास जो हमारा ये ड्रेनेज वाटर होगा, जब दो रूम्स का जो ड्रेनेज वाटर है वो कहीं पे भी जो है वो इकट्ठा नहीं होना चाहिए। हर रूम का जो वाटर है वो अलग-अलग निकलना चाहिए। उनमें इस तरह का स्ट्रक्चर हमें बनाना है कि जो टू रूम्स है वो आपस में जो है वो इकट्ठे ना हो सके, क्योंकि इससे क्या हो सकता है दोनों रूम्स का जो डिजीज़ है वो सेपरेट हो सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं doors, विंडो और अदर ओपनिंग की। Doors and wall should close properly to prevent insect from entering the growing room. हमें अपने doors और विंडो को इस तरह से बनाना है कि कोई भी जो चीज़ है वो इंसेक्ट वगैरह अंदर ना आ सके। जो हमारा डोर होगा जब हम उसको ओपन भी करेंगे तो उसमें जो है एक सिंपल फिल्टर या फिर cloth as a barrier use कर सकते हैं, ताकि एयर के साथ जो है कोई डस्ट पार्टिकल्स या इस तरह के हार्मफुल इंसेक्ट जो है वो अंदर ना आ सके। उसके बाद आते हैं फार्म hygiene की बात। तो hygiene जो है vital on a mushroom farm. Hygiene की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस होती है mushroom में। Since chemical control of pest and disease is not possible in small scale mushroom cultivation, जो स्मॉल स्केल में हम प्रोडक्शन करें वहाँ पे हम जो केमिकल कंट्रोल के द्वारा पेस्ट और डिजीज़ को नहीं यूज़ कर सकते, फिर वो तो हमारे पास एक हाई लेवल का हो जाएगा। तो फिर हम उसको जो है प्रिवेंट कर सकते हैं सिर्फ hygiene से। साफ सफाई जितनी रखेंगे उतना ही हमारा जो mushroom है वो ज़्यादा टाइम तक चलेगा या फिर उसको डिजीज़ नहीं लगेंगे। This goes for a spawn production unit, the site for substrate production, the inoculation room and productive unit. हमारे पास जो अलग-अलग फार्म्स में रूम होने चाहिए, स्पॉन प्रोडक्शन के लिए अलग साइट, जो है सबस्ट्रेट प्रोडक्शन के लिए अलग। स्पॉन होता है हमारे पास बीज, सबस्ट्रेट होता है जो उसका बेस होता है, इनोकुलेशन रूम और प्रोडक्शन यूनिट, सब के सब चीज़ें जो है वो अलग-अलग होनी चाहिए जहाँ पे उन्होंने हमने जो है अपने बैग्स को या ट्रेस को रखा है, ठीक है। जो भी हमारे पास ये रूम्स है, अगर आपने किसी रूम में स्पॉन प्रोडक्शन की है तो आप वहाँ पे जो है प्रोडक्शन यूनिट नहीं लगा सकते। अगर आप ऐसा करेंगे तो उससे जो है इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है।
एक और चीज़ का जो हमें यहाँ पे ध्यान रखना है कि अगर आपने किसी एक फार्म में जो है प्रोजेक्ट चलाया है अपना mushroom का तो हमें जो दूसरा फार्म है वो उससे काफ़ी ज़्यादा दूरी पे बनाना है। अगर आपने दोनों को इकट्ठा बनाया तो जो इंसेक्ट्स हैं वो ईजिली जो है सेपरेट हो जाएँगे एक फार्म से दूसरे फार्म में। तो आपका एक फार्म तो ख़राब होगा, उसके साथ दूसरा भी ख़राब होगा। हमारी जो स्पॉन लेबोरेटरी है वो सेपरेट होनी चाहिए ग्रोइंग साइड से अलग अलग होनी चाहिए दोनों। तो ये कुछ मेजर्स है जिनको हमने देखा जो कि हमारे लिए नेसेसरी है to avoid pest such as flies, insect, ताकि वो डिजीज़ को जो है सेपरेट ना कर सकें। अगर जो हमारा mushroom का प्रोजेक्ट जो है वो ख़त्म हो गया, उसके बाद जो हम सबस्ट्रेट है, अगर हमें उसे as a garden soil use करना है तो हमें उसे जल्दी से जल्दी यूज़ कर लेना चाहिए, हमें उसको ज़्यादा टाइम तक नहीं बचा के रखना चाहिए, ठीक है। उससे भी डिजीज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा सेपरेट होते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने देखा mushroom स्पॉन production, इसका infrastructure, farm layout के बारे में हमने देखा किस तरह से हम जो है डोर, विंडो, floors को बनाना है, फार्म hygiene कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.